सीरीज के फर्स पार्ट के अंदर लेट्स हाब इंट्रोड़क्शन तो कैपसिटर पॉर इस कैपसिटर्स का मतलब राएगा इस अ मेजर और इस अबिलिटी तो स्टोर द चाजिस मतलब की चाजिस को हमने क्या करना है? स्टोर करना है और वो काम कौन पूरा करेगा? कैपसिटर है वो पूरा करेगा मतलब डिवाइस तो मतलब ये काम कैसे होगा? स्टोर तो मतलब बैटरी भी करती है ठीक है? और ये अभी नया कुछ आया कैपसिटर तो वो भी करेगा तो पहले तो डिफरेंस पता होना चाहिए कि बैटरी हमको क्विक रिस्पॉंस नहीं करेगी लेकिन ये कैपसिटर जो है वो हमें क्विक रिस्पॉंस करेगा ठीक है? तो मतलब की चलो वो तो सारी चीज़े होती रहेगी पहले हम देख लेते हैं कि इस क्विक रिस्पॉंस का मतलब क्या होता है ठीक है? तो मतलब की कैपसिटर है मतलब उसको बनाना कैसे है हमें तो यहां पर देख लो कि यहां दो स्फियर है स्फियर नंबर वन और स्फियर नंबर टू sphere number 1 is क्या है positively charged and sphere number 2 is क्या है negatively charged sphere number 1 is having potential V1 and sphere number 2 is having potential V2 तो यहां पर क्या लिखा है potential difference is V2 minus V1 if these two connected by a conductor then there is a no net charge इसका मतलब यह है कि दोनों sphere को अगर connect कर दो तो मतलब net charge क्या हो जाएगा plus Q and minus Q both will get cancelled मतलब कि दोनों क्या हो जाएगा एक दूसरे को खतम कर देंगे ठीक है तो भई यहां बनाना कैसे है सीधा ऐसे Q एक को plus Q दे दिया एक को minus Q दे दिया ऐसे direct कैसे किसने बोला ऐसा करना है ठीक है तो चलो उसका basic देखते है कि यह plus Q ही क्यों दूसरा वाला minus Q ही क्यों दोनों plus Q ही दोनों minus Q नहीं तो वह भी तो समझ होना चाहिए के नहीं तो चलो दीरे-दीरे करके हम देखते है Suppose we go on gradually adding positive charge on a sphere मतलब कि यहां पर देखो आप यह वाले sphere की उपर आप क्या कर रहे हो one by one positively charged particle को आप add करते जा रहे हो मतलब कि अभी B है यह नहीं आप भूल जाओ B करके कुछ है अभी सिर्फ देखो कि भाईया क्या है सिर्फ A ही है ना तो मतलब कि suppose we go on uh go gradually adding positive charge on sphere so potential and electric field around is increased मतलब सीधी बात है जैसे ही charge होगा अप थोड़ा तो basic आता ही है ना electrostatic के अंदर के बहिया charge को आप add करो तो क्या होगा electric field बढ़ेगी field बढ़ने से क्या होता है तो potential बढ़ेगी है ना तो मतलब कि अभी क्या होगा at one point e become so strong that it ionized the air particles it is called dielectric breakdown मतलब कि अब क्या हो रहा है कि यह जो charges है वो इतने सारे हो गए वह आसपास का जितने भी air particles है molecules से सब को क्या कर रही है दीरे-दीरे ionized कर रही है मतलब कि क्या atmosphere को भी कत्रे में डाल रही है मतलब कि अभी अब जैसे ही particle को डालोगे तो क्या करता जाएगा जो भी atmosphere है उसको ionize करता जाएगा then what that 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 particular point is called dielectric breakdown ठीक है लेकिन हमें तो इंट्रस है भाईया capacitor मतलब charges कैसे store करना है मतलब अभी आप क्या कर रहे हो आपने charges डालने जाए ठीक है तो मतलब कि so charge is leaked and the surface is not able to store charges क्यों leak क्यों हो रही है आपने बोला ना कि पूरा atmosphere क्या हो रहा है ionized हो रहा है मतलब कि अभी दीरे-दीरे-दीरे चार्ज भी हो क्या करेगा atmosphere के अंदर conduct करता जाएगा मतलब कि आपने एक चार्ट डाला लेकिन हो क्या हो गया leak हो गया वापिस से क्या निकल गया बाहर निकल गया है के नहीं तो मतलब कि आप स्फियर के अंदर एवाल स्फियर के अंदर और चार्ज डालने है तो ना इस नाट पॉसिबल है ना तो मतलब कि अभी क्या करना है अभी देखो आप कि as we know q increase v increases so the r is not r is the ratio is q by v is constant मतलब कि every time charge आप जैसे ही डालोगे every time क्या होगा potential वैसे increase होगी है के नहीं जैसे चार्ज बढ़ा वैसे पोटेंशल बढ़ा इसका मतलब यह है कि q by v का जो ratio है वो क्या रहेगा constant रहेगा लेकिन वह यह जो important बात है वो तो discuss नहीं हो रहे ना अभी कि next what to do to store the charges क्योंकि हमने तो क्या है चार्ज जैसे ही डाला तो दीरे दीरे करके टाइम पर क्या हो गए यह dielectric breakdown हमको मिल गया हमको और charges क्या करना है यहां पर store करने तभी करना क्या है तो चलो देखते हैं यहां पर देखो आप so you can put a negatively charged sphere है ना मतलब कि पहले हमने फिगर में क्या देखा था सिर्फ a को देखा था अब दीरे दीरे हमने क्या डाल दिया तो क्या हमने बी को डाल दिया बी को भीया क्यों डाला कुछ तो reason रहेगा ना मतलब कि यह negatively charged जो sphere है उसको हमने डाल दिया the reason is it lowers the potential and electric field of the first sphere मतलब कि पहले sphere की जो potential रहेगी है ना वो क्या है very high potential यह negatively charge जो भी है इसकी वजह से यह पूरा atmosphere क्या करेगा आसपास का वो पूरा का पूरा potential है उसको क्या करता जाएगा यह lower down करता जाएगा मतलब कि हमारा काम क्या था चार्ज को store करना चार्ज store हो रहे थे लेकिन क्या आ गया तो यह देखो डाएलेक्रिक ब्रेक्डाउन आ गया ब्रेक्डाउन को अभी overcome करने के लिए हमने क्या प्लेस किया एक दूसरा sphere प्लेस कर दिया कि पोटेंशल जो बढ़ रही है उसको आप क्या करना है अभी कम कर दो हैगी नहीं तो negatively charge sphere की वजह से क्या हो रहा है आपका मतलब कि potential lower down हो रहा है ना so the capacity of the first sphere to store the charges increases so we can say that if you want to form what capacitor तो उसकी जो पूरी के पूरी formation है वो कैसे रहेगी एक को आप positively charge कर दो और दूसरे को आप क्या negatively charge कर दो हैगी नहीं मतलब कि shape it is not necessary कि यहां पर जो sphere वगेर रखा हुआ है आप sphere वगेर ही रखो है ना मतलब शेप तो कुछ भी हो सकता है in future we'll see cylindrically shape भी हो सकता है spherical भी हो सकता है parallel plate भी हो सकता है देरा many more आपके syllables के अंदर दो या तीन ही है but when it comes to entrance exam there are many more right तो मतलब कि at the end अभी क्या हो रहा है कि आपका capacitor बन गया और वो क्या कर रहा है अभी जितने भी चाहे चार्जिस आप डाल दो है ना यह battery से better क्यों है battery से better इसलिए है क्योंकि वो response क्या करेगा फटा फट करेगा वो अभी हम बाद में देखेंगे अभी अब यह समझ लो कि वह quick action के लिए quick reaction के लिए हमने हमने क्या use करना है हमने capacitor को यूज करना है the important and the most essential part is कि जैसे ही Q बड़ा क्या बड़ा potential बड़ा मतलब की Q by V का जो ratio है that is nothing but the capacitors एक बात बाद बात के रख लो के पहले 9th and 10th उसके अंदर आप क्या याद करते देगे वह ओम लो क्या VD is equal to learn about capacitor and capacitance यह वाला जो formula है ना कि Q by V that is equal to C यह capacitance की जो यह formula है ना हर बार गिस्ती जाएगी मतलब कि हर बार यह formula तो आएगी यह आएगी है ना तो मतलब यह वाली formula को आप याद करके रख लो है यह नहीं तो मतलब कि आपको क्या हो गया ready capacitor ready हो गया कुछ और information ले लेते हैं कि SI unit is क्या है C by V formula नहीं है C माने क्या है column औ मतलब की यह इसकी SI unit की formula क्या हो जाएगी कुलंपो वोल्ट but commonly used formula रहेगी फेराड फेराड है नाम अब कोई scientist ने इसको क्या किया था इजाद किया था that's why it is called farad और इसका symbol क्या बन जाएगा इसका symbol बन जाएगा capital F but practically F is very large मतलब की it is not necessary के भाई यह F की जो value है वैसे की वैसे वगेरे होते दे उसके अंदर भाया F की range की अंदर आप जो capacitance रखोगे तो it is very large तो मतलब की आप क्या use कर सकते हो micro faraday is commonly used ठीक है there are few conversions one micro faraday that is equal to 10 raise to minus 6 faraday one nano faraday that is equal to 10 raise to minus 9 faraday one pico faraday that is equal to 10 raise to minus 12 faraday इसको हम सबसे ज्यादा use करते है ठीक है अब यह जो दोनों symbols है दोनों approximately क्या लग रहे हैं आपको एक ही लग रहे हैं लेकिन minor difference है definite capacitance मतलब की capacitance की जो भी value है अगर fixed है तो बैया दो plate के बीच में ऐसे मतलब बीच में एक line खीश नहीं है लेकिन वो line exactly कैसे आने चाहिए according to this symbol आने चाहिए ठीक है तो मतलब की यह जो dark portion किया हुआ है इसके अंदर capacitance की value कैसे रहेगी fixed मान लो capacitance की value क्या रहती है वेरी होती है ठीक है आप change कर सकते हो तो इसका मतलब क्या जाएगा कि उपर वाला symbol है वैसा है लेकिन बीच में क्या जाएगी एक arrow आ जाएगी तो फिर से एक बार क्विक रिवीजन हम लोग कर रहे है क्या क्या है कि या capacitor माने क्या तो कि चार्ज को हमने store करना है चार्ज केसे store होगा तो पहले आप ले लो एक conductor conductor की उपर one by one करके आप positive charge add करते जाओ एक टाइम आएगा आप charge जैसे याड करोगे तो क्या हो जाएगा टाइलेक्ट्रीक breakdown हो जाएगा इसकी वज़े से क्या हो जाएगा इलेक्ट्रीक फिलेंट पोटेंशल क्या तो बढ़ जाएगी तो अभी क्या करना है इसकी वज़े से हम लोगों ने यह क्या प्लेस कर दिया गाएगा और जितने भी चाज़ीज है इसकी अंदर क्या करते जाऊ आओ पढ़े तीरे करके स्टोर करते जाओ है ना लेकिन सबसे इसेंशल पार्ट क्या मैंने बताया इसकी जो formula है which is q by v that is equal to c हैगी नहीं and then फेराडे आप यह नाम याद कर लो फिर commonly used यह conversion आप याद कर लो then उसके बाद क्या हो जाएगा यह symbol वगेरे हमने याद करना है ठीक है तो वह यह क्या था अपना basic conceptual clarity over capacitor and capacitance thank you